नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Trick Point में। आज मैं आप सबके सामने पशुओं की प्रजाति से संबंधित ट्रिक लेकर उपस्थित हुआ हूं, जो कि आगे आने वाले एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिए और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो देरी न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। पहला है लाल सिंधी, जो कि गाय की प्रजाति है। तो सिंधी में एक शब्द छुपा हुआ सीधी। जब किसी भी सीधे व्यक्ति का उदाहरण देते हैं तो क्या बोलते हैं कि यह गाय जैसे सीधा है या कि गाय जैसे सीधी है, है ना। जब किसी भी सीधे व्यक्ति का उदाहरण देते हैं तो हमेशा गाय से देते हैं। तो सीधे से हो गया लाल सिंधी। तो लाल सिंधी किसकी प्रजाति है दोस्तों? गाय की, क्योंकि सीधे व्यक्ति का उदाहरण गाय से देते हैं। क्लियर है। अगला है हॉलिस्टीन फ्रीजियन, जो कि गाय की ही एक प्रजाति है। तो हॉलिस्टीन में दो शब्द छुपे हुए हैं, एक हॉली और दूसरा स्थान। हॉली का मतलब क्या होता है? पवित्र, यानी पवित्र स्थान। तो पवित्र स्थान किसको प्राप्त है? गाय को, भैंस को, भेड़ को या कि बकरी को? तो आप बोलेंगे गाय को, है ना। पवित्र स्थान यानी हॉली स्थान किसको प्राप्त है? गाय को। तो हॉलिस्टीन फ्रीजियन किसकी प्रजाति है दोस्तों? गाय की। क्लियर है, क्योंकि पवित्र स्थान यानी हॉली स्थान किसको प्राप्त है? गाय को। आगे बढ़ते हैं। अगला है मुर्रा, जो कि भैंस की प्रजाति है। ज़्यादातर लोगों को यह पता होगा कि मुर्रा भैंस की प्रजाति है, लेकिन जिसको नहीं पता तो मैं बता देता हूँ कि भैंस को जिस रस्सी में बांधा जाता है उसको बोला जाता है मोहरा, है ना। भैंस को जिस रस्सी में बांधा जाता है उसको मोहरा बोलते हैं। तो मोहरा से मुर्रा, और मोहरा से किसको बांधते हैं दोस्तों? भैंस को। तो भैंस से भैंस प्रजाति। तो मुर्रा किसकी प्रजाति है दोस्तों? भैंस की। क्लियर है। अगला है काठियावाड़ी, जो कि घोड़ा की प्रजाति है। साथ ही मारवाड़ी भी घोड़ा की ही प्रजाति है। तो इसको याद करने के लिए मैं आपको एक सॉन्ग सुनाता हूँ, पहले आप उस सॉन्ग को सुन लीजिए।
लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, दौड़ा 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 घोड़ा दुम उठा के दौड़ा।
तो लकड़ी की काठी और काठी का घोड़ा, तो काठी से हो गया काठियावाड़ी, और घोड़े के दुम पे जो मारा हथौड़ा तो मारने से मारवाड़ी। और किसको मारा था? घोड़े को। तो काठियावाड़ी और मारवाड़ी किसका उदाहरण दोस्तों? घोड़े का। क्लियर है। आपने सॉन्ग पहले भी सुना होगा, लेकिन अब यह आपको कभी भी नहीं भूलेगा। था ना अच्छा सॉन्ग? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है सुरती, जो कि भैंस की प्रजाति है। साथ ही मेहसाना भी भैंस की ही प्रजाति है। तो मेहसाना में एक शब्द छुपा हुआ है हंसना, है ना। मे के बाद शब्द क्या लिखा हुआ है? हंसना या कि हंसाना।
और सुरती को याद करने के लिए हम लोग कर लेते हैं सूरत। तो जब किसी की सूरत काली होती है तो किससे उदाहरण देते हैं? भैंस से। जैसे अच्छी आवाज़ का कोयल से, बुरी आवाज़ का कौवे से और सीधे व्यक्ति का गाय से उदाहरण देते हैं। ठीक उसी प्रकार काली सूरत का उदाहरण भैंस से देकर लोग हंसते हैं, है ना। काली सूरत का उदाहरण भैंस से देकर लोग हंसते हैं, तो हंसने से हो गया मेहसाना और सूरत से सुरती। तो सुरती और मेहसाना किसकी प्रजाति है दोस्तों? भैंस की। ठीक है, अगला है जर्सी, जो कि गाय की प्रजाति है। साथ ही भारवाही और हरियाणा भी गाय की ही प्रजाति हैं। तो भारवाही में एक शब्द छुपा हुआ है भार यानी वजन, और हरियाणा में सब छुपा हुआ है हरि यानी भगवान विष्णु की बात हो रही है, और जर्सी में सब छुपा हुआ है जयश्री। अगर मैं जयश्री बोलूं तो आप क्या बोलेंगे? जय श्री राम, है ना। मतलब इसमें भी भगवान का नाम छिपा हुआ है। तो भारवाही से शब्द लेते हैं भार। एक टाइम आया था जब गाय माता ने सभी देवताओं का भार अपने शरीर पर धारण किया था। आपको पता होगा कि एक समय गौ माता ने 33 कोटि देवी देवताओं का भार अपने शरीर पर धारण किया था। तो देवी देवताओं की बात हो रही है, कौन से देवता? हरि अर्थात भगवान विष्णु और जय श्री से राम। तो यह भी भगवान विष्णु के ही अवतार हैं और भार धारण किया था तो भार से भारवाही। तो जर्सी, भारवाही और हरियाणा किसकी प्रजाति है दोस्तों? गाय की, क्योंकि गाय माता ने 33 कोटि देवी देवताओं का एक समय अपने शरीर पर भार धारण किया था। क्लियर है? और आप हरियाणा और जर्सी को ऐसे भी याद कर सकते हैं कि हरियाणा में सब छुपा हुआ है हरि अर्थात भगवान विष्णु, और जयश्री में जय श्री राम यानी वह भी भगवान विष्णु के अवतार थे। साथ ही भगवान विष्णु के एक अवतार थे भगवान कृष्ण, और आपको पता है कि भगवान कृष्ण कौन थे? गौ पालक थे, है ना। गाय माता की रक्षा करने वाले भगवान कृष्ण थे। तो जर्सी और हरियाणा किसकी प्रजाति होंगी? गाय की। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है मेरीनो, जो कि भेड़ की प्रजाति है। तो मेरीनो में शब्द लिखा हुआ है मेरी, और मे को अगर भा कर दें तो हो जाएगा भेड़ी अर्थात भेड़। तो मेरीनो किसकी प्रजाति है दोस्तों? भेड़ की, क्योंकि अगर माँ को हम लोग भा कर देंगे तो हो जाएगा भेड़। क्लियर है। अगला है जैसलमेरी, जो कि भेड़ की ही एक प्रजाति है। तो जैसलमेर एक शब्द छुपा हुआ है सॉल। आपको पता है कि भेड़ के बाल से क्या मिलता है? ऊन मिलता है, और ऊन से शॉल बनाया जाता है। तो शॉल से जैसलमेरी। तो जैसलमेरी किसकी प्रजाति है दोस्तों? भेड़ की। क्लियर है। अगला है रामबूतू, जो कि भेड़ की प्रजाति है। तो भेड़ को इंग्लिश में बोलते हैं सीप। सीप को याद करने के लिए हम लोग कर लेते हैं शिप यानी जहाज, नाव, ये सब, है ना। शिप यानी जहाज होता है, और जहाज जैसे जल में चलता है ठीक उसी प्रकार बोट यानी नाव भी जल में चलती है। तो आपको पता होगा कि जब राम भगवान वनवास गए थे तो उनको गंगा नदी पार करने के लिए एक केवट ने नाव का सहारा दिया था, है ना। बोट, शिप सब उसी में आ जाएगा। तो रामबूतू किसकी प्रजाति है दोस्तों? शिप की यानी सीप की अर्थात भेड़ की। क्लियर है।
तो इस तरह से अपने वीडियो कंप्लीट हुआ। मैं आपको बता दूं कि इसका मैं पार्ट सेकंड भी लेके आऊँगा। तो चलिए अब हम लोग छोटा सा एमसीक्यू टेस्ट भी दे लेते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, काठियावाड़ी किस पशु की प्रजाति है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, यानी घोड़े की। मैंने आपको घोड़े के लिए एक सॉन्ग सुनाया था, लकड़ी की काठी और काठी का घोड़ा। तो काठी से काठियावाड़ी और घोड़ा, क्लियर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, सुरती किस पशु की प्रजाति है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, यानी भैंस की। सूरत और भैंस का कनेक्शन मैंने आपको बताया था कि जिसकी सूरत काली होती है उसको किससे उदाहरण देते हैं? भैंस से। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, लाल सिंधी किस पशु की प्रजाति है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, यानी गाय की, क्योंकि सीधे व्यक्ति का उदाहरण गाय से देते हैं। ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, मुर्रा किस पशु की प्रजाति है? तो इसका सही जवाब आपको कमेंट करके बताना है। साथ ही आपको यह भी बताना है कि मेहसाना किस पशु की प्रजाति है। तो इस तरह से अपना वीडियो कंप्लीट हुआ। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, जिससे जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।